विकासवाणी सुन रहे सभी श्रोताओं को आदेश जैन का प्यार भरा नमस्कार। श्रोताओं, आज हम बात करेंगे नक्सल प्रभावित क्षेत्र गोंदिया ज़िले के परिक्षेत्र केशोली से श्री B S MUNDHE जी से, जो वहाँ के पुलिस थाने में पुलिस उपनिरीक्षक हैं। नमस्ते मुंडे जी।
नमस्ते सर।
मुंडे जी, आप हमें बताएँगे कि आप नक्सलवादी क्षेत्र में किस प्रकार का कार्य कर रहे हैं?
जी ज़रूर। महाराष्ट्र पुलिस के अंदर गढ़चिरौली परिक्षेत्र है, उसमें गोंदिया और गढ़चिरौली ये दो डिस्ट्रिक्ट आते हैं।
जी। जी।
उसमें मैं गोंदिया डिस्ट्रिक्ट में पुलिस स्टेशन केशोली में पोस्टेड हूँ।
जी।
यहाँ पे हम सभी जो टीमों में काम किया जाता है, इसमें थ्री सिक्सटी की पार्टी होती है, नक्सल पुलिस स्टेशन होते हैं और अलग अलग तरह से ये पुलिसों का काम चलता है।
हम्म। जी। हम्म। जी।
इनके द्वारा, पुलिसों के द्वारा जानकारी इकट्ठा की जाती है, वरिष्ठों के मार्गदर्शन से उस पर कार्रवाई की जाती है।
जी। मुंडे जी, नक्सलवादी क्षेत्र में लोगों को किस प्रकार आप सुरक्षा प्रदान कर रहे हैं?
नक्सल इफेक्टेड एरिया में नक्सलवादी जो है नौजवान युवक युवतियों को उनका माइंड डाइवर्ट करते हैं, उनको नक्सल के इसमें बहला फुसला के लेके जाते हैं।
जी। जी।
तो हम लोग उनको सरकारी स्कीम के बारे में बताते हैं, पढ़ाई का अपने जीवन में क्या उपयोग हो सकता है हो सकता है ये समझाते हैं।
जी।
इसी तरह से उनको जानकारी पुलिस द्वारा दी जाती है।
जी। हम्म
अगर आप नौकरी में लग गए तो आपका घर परिवार बनेगा, नक्सल में कोई भविष्य नहीं है आपका, यह जानकारी हम वहाँ के तमाम युवक युवतियों को देते हैं।
हम्म। जी।
इस प्रकार पुलिस का काम चलता है।
जी। मुंडे जी, नक्सलवादी क्षेत्र अर्थात जो पिछड़ा क्षेत्र है, वहाँ के लोगों के लिए सरकार की क्या योजनाएँ हैं, इसके बारे में आप कोई जानकारी दे सकते हैं?
हम्म। जी जरूर। सरकार की योजना तो बहुत सारी होती है, लेकिन नक्सल नक्सल को ये विकास होने नहीं देना है, ये इसके खिलाफ है।
जी। हम्म।
तो सरकार की पावरफुल टीम होती है पुलिस की, वो पुलिस पे अटैक करते हैं।
जी।
सरकारी कोई योजना प्रभावित तौर से वो इफेक्टेड तौर से वो नहीं करने देते हैं उस क्षेत्र में, उसका विरोध करते हैं।
अच्छा। जी।
तो हम लोग वहाँ पे उन लोगों को प्रोटेक्शन देना, लोगों को जानकारी देना। अब जंगल में जो 10-12 घरों के गांव होते हैं कुछ कुछ, वहाँ पे बिजली नहीं रहती, वहाँ पे रास्ते नहीं रहते।
हम्म। जी। हाँ।
अगर करना चाहे सरकार तो भी ये नक्सल नहीं करने देते हैं।
अच्छा।
या जब जो भी स्कीम लेके जाते हैं हम उनको प्रोटेक्ट करके वहाँ तक लेके जाते हैं।
अच्छा।
अगर वो नहीं जा सके तो पुलिस खुद हमारे वरिष्ठ जो है जैसा भी बताते हैं कि अपने को वहाँ तक पहुँचाना है, ये काम करना है, तो उसी तरह हम पूरे लगन से वहाँ पे काम करते हैं।
जी।
तो मुंडे जी ऐसा है कि उस क्षेत्र में आप काम कर रहे हैं तो आपको वो काम करने नहीं देते।
हम्म।
तो इस प्रकार आप वहाँ कौन सी परेशानी का सामना किस तरह से करते हैं?
परेशानी तो वैसी बहुत सारी आती है, लेकिन पुलिस का काम है परेशानी को बाजू करते हुए आगे बढ़ना और आम पब्लिक को यह भरोसा देना कि पुलिस आपके साथ है।
हम्म। जी। हम्म हम्म।
यह काम हम अच्छी तरह से करते हैं।
अच्छा। और मुंडे जी वहाँ जो शिक्षा का क्षेत्र है उसमें आप लोग किस प्रकार सहायता कर रहे हैं नक्सलवादियों को और पिछड़े इलाके के लोगों को?
हम्म। नक्सलवादी जो नौजवान युवक युवती है, जो अच्छे का तीस पैंतीस चालीस साल के ये जो लोग हैं, इनको पढ़, पढ़ना चाहिए, इनको पढ़ने नहीं देते हैं।
हम्म। जी।
जैसा इनके लिए हमारे यहाँ यशवंतराव चव्हाण मुक्त विद्यापीठ है, वहाँ पे उनका एडमिशन करना, जिसको पढ़ना है, जिसको उनको अच्छे रास्ते पे लेके जाना हमारी ये पहली अहम कोशिश रहती है।
जी। जी।
सरकार द्वारा विविध योजना तो होती है, उसमें भी उनको लाभ दिया जाता है, उनको नौकरी जैसे कंपनियाँ जाती है।
जी।
हमारे पास यहाँ अगर यहाँ से वेल एजुकेटेड अगर बच्चे रहे तो हम कंपनियों के लिए उनको एक नौकरियों का आयोजन किया जाता है पुलिस की तरफ़ से, वेलफेयर की तरफ़ से।
जी। अच्छा। ये
तो हम ये बच्चों को उन तक पहुँचाने का काम करते हैं।
अच्छा। तो यानी आप उनको मोटिवेट करते हैं शिक्षा के लिए और नौकरी के लिए।
हम्म, मोटिवेट करते हैं। हाँ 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 ज़रूर।
अच्छा अच्छा। जी जी।
पढ़ेगा लिखेगा तभी तो बढ़ेगा इंडिया। यह सरकार का ये भी है एक।
जी जी जी। मुंडे जी जैसा कि वहाँ बहुत सी एनजीओज वहाँ आती हैं अलग अलग संस्थाएँ सहयोग करने के लिए आती है अलग अलग सामाजिक कार्य करने आती है तो उन संस्थाओं को आप किस प्रकार मदद करते हैं?
इसमें हमारे यहाँ नागपुर के एनजीओ टीम है, माउली सेवा मित्र मंडल ग्रुप है, उसमें पुलक मंच है।
जी। जी।
इनका का इनका कार्य हमारे क्षेत्र में बहुत ही अच्छे अच्छा है।
जी जी।
छोटे बच्चों को खिलौने देना, पढ़ाई के बुक्स देना, नोटबुक देना, पेन, पेंसिल, जो भी हर मुमकिन कोशिश हो सके उनकी तरफ़ से वो मुहैया कराते हैं।
जी। जी जी।
और इनका काम एक नंबर है।
जी।
इनका काम करने का जो टीम है उनकी बहुत ही बेहतरीन तरीके से काम करते हैं।
जी।
हमें जिसकी एक गाँव में अगर परेशानी होती है, अगर किसी को कुछ देना है तो ये एनजीओ हमसे संपर्क करके, हमारे वरिष्ठ अधिकारी अधिकारियों से संपर्क करके हम ये गाँव में ये करना चाहते हैं।
जी जी। हम्म।
फिर वो ऐसा हम प्रोग्राम बना के उनको सभी गाँव वालों को इकट्ठा करके वो सब कार्यक्रम बढ़िया तरीके से करते हैं।
जी। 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 तो मुंडे जी जब इस तरह के कार्यक्रम आप एनजीओ के साथ मिलकर करते हैं तब क्या नक्सलवादियों की तरफ़ से किसी तरह की परेशानी आपको होती है?
हम्म।
परेशानी तो होती है, लेकिन उसके लिए सी सिक्सटी कमांडोज है।
अच्छा।
हम जंगलों में उनको प्रोटेक्ट करने के लिए पहले से रूट मार्च करते हैं और जगह जगह पे बंदोबस्त तैनात किया जाता है, क्योंकि अगर उन पे कुछ अटैक अगर होता है तो वो ज़िम्मेदारी पुलिस की होती है, उनको प्रोटेक्ट करना पुलिस का काम है।
हाँ। अच्छा। हम्म। जी।
और पुलिस थ्री सिक्सटी कमांडो एओपीज के साथ, पुलिस स्टेशनों के साथ मिलके बहुत अच्छी तरह से वे काम करती है।
जी। तो एनजीओ के साथ जब आप काम करते हैं और पुलिस विभाग और एनजीओ मिलकर जब काम करते हैं तो ऐसे समय आपका ऐसा कोई अनुभव है कि आपको किसी तरह की परेशानी का सामना करना पड़ा हो, ऐसा कोई मौका आया हो जिसमें आपको एनजीओ को प्रोटेक्ट करना पड़ा हो?
जी, हमारे क्षेत्र में तो एनजीओ को ऐसा कोई हमने अभी तक तो आने नहीं दिया, लेकिन नक्सल है वो हर एक मोमेंट पे वॉच करती है।
जी। जी। अच्छा।
उनके पास बहुत सारे इक्विपमेंट रहते हैं, अब क्या पता कब क्या हो जाए, बोल नहीं सकते।
जी।
अभी तक तो ऐसा कोई वाकया हुआ नहीं है, लेकिन हमारी जो सुरक्षा देने की उनके उनके लिए जो ये रहती है, बड़ी कड़ी तरह से हम निभाते हो।
जी। जी। तो मुंडे जी, आप नक्सल प्रभावित क्षेत्र जो केशोली ऐसे मतलब ऐसे प्रभावित क्षेत्र में रहकर आप बहुत ही सराहनीय कार्य कर रहे हैं। तो मैं चाहूँगा कि जाते जाते आप हमारे सुनने वालों को क्या संदेश देना चाहेंगे?
हर कोई नक्सलवादी के लिए काम नहीं करता है, लेकिन नक्सल इफेक्टेड एरिया में जो भी गरीब है, पिछड़ा वर्ग है, उनके लिए सबको सामने आना चाहिए, उनको मदद करनी चाहिए, उनको मुख्य प्रवाह में लाना चाहिए।
हम्म।
और जैसे ये एनजीओ की टीम करती है, कार्य करती है, उसी प्रकार हम सबको उनके लिए कार्य करना चाहिए और उनको मुख्य प्रवाह में लाना चाहिए, यही मैं कहूँगा।
जी। तो B S MUNDHE जी, आज आपने जो नक्सल प्रभावित क्षेत्र है गोंदिया ज़िले का केशोली, यहाँ पर रहते हुए आप जो सामाजिक कार्य कर रहे हैं, आपका विभाग जो कार्य कर रहा है, वो बहुत ही सराहनीय है। हम आज आपने हमारे आकाशवाणी के माध्यम से हमारे श्रोताओं को बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी दी है, जिसके लिए हम आकाशवाणी की ओर से आपका तहे दिल से शुक्रिया अदा करते हैं। धन्यवाद।
Thank you sir, thank you, जय हिंद।